हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका Banker Capsule में। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि HDFC Bank का जो freedom credit card है इसके बारे में। freedom credit card का जो भी बेनिफिट्स है, फीचर्स है, एलिजिबिलिटी है, किन किन लोगों को मिल सकता है, हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे लाल कलर का बटन होगा, और पूरा वीडियो देखिए, यूजफुल लगता है, पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिए। ठीक है, तो समय नहीं बर्बाद करते हुए हम बढ़ते हैं आगे की ओर। सबसे पहले हम बात करते हैं फीचर्स की। तो सेफ्टी एंड टेक्नोलॉजी में अगर इस freedom credit card की अगर हम बात कर रहे हैं तो enjoy safe and secure transactions with chip enabled card. आपको पता ही है कि सब इस क्रेडिट कार्ड में भी चिप लगा हुआ है, तो आप सेफ्टी से इंजॉय कर सकते हैं, कहीं कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। Zero liability होता है अगर आपका कास्ट कार्ड जो है लोस्ट हो गया है, कहीं खो गया है, अगर आप इमीडिएटली रिपोर्ट कर देते हैं तो आपकी liability जीरो हो जाती है। HDFC Bank Freedom Credit Card is enable for contactless payment. ये भी कार्ड जो है आपका contactless पेमेंट के लिए इनेबल है, बहुत ही फास्ट फैसिलिटेटिंग है, convenient है एंड पेमेंट सिक्योर है। टू सी, अगर आपको ये देखना है कि आपका कार्ड contactless है कि नहीं है, तो आप देखिएगा कि आपके कार्ड पे एक सिम्बॉल का नेटवर्क बना होगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि ये कार्ड contactless है और आप इजीली इसको यूज कर सकते हैं मर्चेंट लोकेशंस पे, क्विक लोकेशंस मतलब क्विक ट्रांजैक्शंस इसका होगा। ठीक है, अब देखिए एक बात और याद रख लीजिए कि please note that in India payment through contactless mode is allowed for a maximum of five thousand for a single transaction. एक ट्रांजैक्शन से मैक्सिमम ऑफ फाइव थाउजेंड का ही ट्रांजैक्शन कर सकते हैं इंडिया में। Where you are not asked to input your credit card pin, मतलब वहाँ पे क्रेडिट कार्ड पिन वगैरह डालने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कार्ड ऐसे वहाँ पे ऐसे सटाता है, बस हो जाता है। ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं contactless पेमेंट। अगर आप आउटसाइड, अगर मतलब पाँच हज़ार से ज़्यादा का अगर करते हैं, the card holder has to enter the credit card pin for security reason. समझ में आ गया? मतलब ये contactless पेमेंट का जो सीन है इसमें आप मैक्सिमम फाइव थाउजेंड तक का ही एक बार में यूज कर सकते हैं। अगर फाइव थाउजेंड से ज़्यादा करना है तो उस केस में आपको क्रेडिट कार्ड का पिन डालना होगा। ठीक है, रिवार्ड्स पॉइंट की हम बात करते हैं तो earn one rewards point on every spend one fifty. प्रत्येक वन फिफ्टी स्पेंड करने पे आपको वन रिवार्ड पॉइंट मिलता है। उससे ज़्यादा का रिवार्ड पॉइंट करते हैं कैशबैक तो आपको वन पॉइंट्स पे टेन पैसे मिलते हैं। और product catalogue one point equal to up to fifteen पैसे। अगर फ्लाइट एंड होटल्स की बात करते हैं स्मार्ट बाई पे तो one point equal to ten पैसे। जहाँ के credit card members can redeem up a maximum of fifty percent of the booking value through rewards point. मतलब कि क्रेडिट कार्ड जो भी मेंबर्स हैं वो रिवार्ड्स पॉइंट से फिफ्टी परसेंट किसी जैसे फ्लाइट का बुकिंग है तो उसका जो भी वैल्यू सपोज कीजिए दस हज़ार रुपया है, तो five thousand and fifty percent तक आप अपने रिवार्ड्स पॉइंट से वहाँ पे ले सकते हैं, बुक कर सकते हैं। गिफ्ट वाचर जो है वन थाउजेंड का आपको एनुअल स्पेंड्स अगर नाइन्टी थाउजेंड का बुक करते हैं तो गिफ्ट गिफ्ट वाउचर थाउजेंड रुपीज़ का आपको मिलता है। एंड हायर मतलब नाइन्टी थाउजेंड या उससे ज़्यादा का ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको वेलकम एंड रेनुअल बेनिफिट जो मिलती है, आपको जैसे ही ज्वाइन कीजिएगा तो आपको फाइव हंड्रेड का रिवार्ड्स पॉइंट मिलेगा। Earn twenty five X rewards point on your birthday spends. अगर आप बर्थडे स्पेंड्स करते हैं तो आपको ट्वेंटी फाइव एक्स का रिवार्ड्स पॉइंट मिलेगा। Ten X rewards point on PayZapp and smart buy spends. PayZapp या स्मार्ट बाय स्पेंड्स पे टेन एक्स का रिवार्ड्स पॉइंट मिलेगा। Earn five X rewards point for spends on dining, movies, grocery, railways and taxi. ठीक है, फाइव एक्स रिवार्ड्स पॉइंट आपको मिलेगा। Capped into fifteen hundred rewards point per statement cycle, capped into three thousand rewards point. ठीक है, थ्री थाउजेंड रिवार्ड्स पॉइंट भी आपको मिलेगा। Fuel की बात करते हैं तो convenience fee waiver of one percent का आपको मिलेगा। Capped at rupees two hundred fifty per statement cycle applicable होता है जो भी minimum transaction होता है। आपको पता ही है अगर आप चार सौ रुपया से लेकर पाँच हज़ार रुपया तक का अगर ट्रांजेक्शन करते हैं तभी आपको अप्लीकेबल होगा और वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अगर एड ऑन कार्ड है तो get up three add on credit cards for free. आप अपने क्रेडिट कार्ड में three add on credit card free ले सकते हैं। एलिजिबिलिटी की बात करते हैं तो जो भी सैलरीड एम्प्लॉय हैं उनका एज इक्कीस से साठ साल होना चाहिए और उनका ग्रोस मंथली Income बारह हज़ार से ज़्यादा होना चाहिए। ठीक है, अगर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो इक्कीस से पैंसठ साल होना चाहिए और उनका Income जो है वो दो लाख I T R जो होना चाहिए वो दो लाख से ज़्यादा का होना चाहिए। फी और चार्ज की अगर हम बात करते हैं एनुअल फी, तो spend fifty thousand in year, अगर एक साल में आप पचास हज़ार का स्पेंड करते हैं तो आपका नेक्स्ट ईयर्स का जो एनुअल मेंबरशिप होता है वो फ्री हो जाता है। If annual spends are below fifty thousand then card का आपको जो है फाइव हंड्रेड रुपया चार्ज कर जाएगा। कैश एडवांस फी की अगर हम बात करते हैं तो a fee for of two point five percent with a minimum of five hundred is applicable on all cash withdrawal on your card. अगर आप कार्ड से कैश विड्रॉल करते हैं तो टू पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से आपका चार्ज कट जाएगा। Avail up to fifty days of interest, आप फिफ्टी डेज तक में आपको कोई इंटरेस्ट नहीं लगता अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं तो। ठीक है, rate of purchase interest at the rate of three point four nine percent per month will be charged on any outstanding amount carried beyond the bill due date. अगर आपका कोई जैसे कि क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट करना है बट आप अपना बिल पेमेंट नहीं कर पाए हैं तो उस दिन के बाद से जो है आपका three point four nine percent per month के हिसाब से चार्ज कटेगा। ठीक है, pay only one point nine nine percent interest per month if card is issued against fixed deposit. अगर आपका कार्ड जो है one point nine nine percent interest per month के हिसाब से मिलेगा अगर कार्ड जो है फिक्स्ड डिपॉजिट के अगेंस्ट आप लेते हैं तो।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का वीडियो देखने के लिए। एक एक चीज़ को हम अच्छे से बताए हैं HDFC Bank के फ्रीडम क्रेडिट कार्ड के बारे में। तो अगर आप चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे लाल कलर का बटन होगा। पूरा वीडियो देखे होंगे तो यूजफुल लगा होगा, पसंद आया होगा थोड़ा सा भी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का वीडियो देखने के लिए।